कर्क राशि का अन्य राशियों के साथ प्रेम संबंध इस वीडियो में आज आप जानेंगे। तो ज्योतिष के अनुसार किसी भी राशि के जातक का स्वभाव जाना जा सकता है तथा अगर अन्य राशियों के जातक का स्वभाव कर्क राशि के जातकों से मिलता है तो यह एक अद्भुत संयोजन बनता है तथा जो राशि का एवं दोनों का संबंध जो होता है उसका काल, उसका समय जो होता है काफ़ी दिनों तक होता है एवं वो रिश्ता काफ़ी दिनों तक चलता है। तो इस वीडियो में आज आप जान पाएंगे कर्क राशि का अन्य राशियों के साथ किस प्रकार संबंध होता है। तो कर्क राशि के जो जातक होते हैं रक्षात्मक प्रवृत्ति इनकी होती है, संवेदनशील भावनात्मक होते हैं, जिद्दी होते हैं, प्यार के मामले में अच्छे रूप से वफादार होते हैं, प्यार में सहज होते हैं। ऐसे व्यक्ति को अपना जीवन साथी बनाते हैं जो उन्हें गहराई से समझ सके। चूँकि कर्क राशि जमीनी राशि है तो कर्क राशि के जो जातक हैं इनके गुण जो होते हैं जातक के लंबे समय तक रहते हैं एवं जातक के जो गुण हैं वो दूसरे जातकों में मैच होने से ही जातक एक दूसरे से संवेदनशील होते हैं, आकर्षित होते हैं। कर्क राशि के जो जातक हैं भावनात्मक रूप से वफादार, कल्पनाशील एवं सुरक्षात्मक भी होते हैं। गर्म जोशी के साथ ही पेश आते हैं तथा रोमांटिक होते हैं एवं समझदार होते हैं। ये गुण जिनके अंदर होता है, जिन जातियों के अंदर होता है, उसके साथ ही बहुत जल्दी अट्रैक्ट होते हैं। कर्क राशि केयरिंग स्वभाव के होते हैं, इसलिए अच्छे पिता के रूप में जाने जाते हैं। कर्क राशि के जो, जो बच्चे होते हैं वे प्रेम, स्नेह एवं चुलबुले होते हैं। अब जानते हैं कर्क राशि का मीन राशि के साथ किस प्रकार संबंध रहता है। तो जो कर्क राशि के जातक हैं उनका मीन राशि के जातकों के साथ जब ये एक साथ जोड़े में बनते हैं तो संवेदनशील जो मीन राशि के जातक हैं भावनात्मक रूप से संवेदनशील होते हैं, स्नेही होते हैं तथा एक दूसरे के साथ जुड़ते समय काफ़ी ये सफल होते हैं एवं कर्क और मीन राशि का संबंध एक दूसरे को काफ़ी मैच करता है तथा प्रेम दोनों में होता है। इनके बीच कभी झगड़े नहीं होते तथा इनका संबंध जीवन काल के लिए अमर होता है एवं ये इनका जो संबंध होता है काफ़ी दिनों तक चलता है। इनके बीच छोटी मोटी झगड़े नहीं होते एवं इनका संबंध टिकता है। अगली राशि है कुंभ राशि। तो कर्क राशि वाले गर्म स्वभाव के होते हैं, रूढ़िवादी और संवेदनशील होते हैं, जबकि कुंभ राशि वाले जातक शांत, सामाजिक और बहुमुखी होते हैं। तो कर्क राशि वाले कुंभ राशि वाले जातकों के साथ भावनात्मक रूप से अगर बात करते हैं तो चोटिल भी होते हैं। कर्क राशि और कुंभ राशि के बीच में तभी संबंध बनेगा जब दोनों राशि के जातकों के मतभेद है वो समाप्त हो जाए। मतभेद की स्थिति में अगर एक जातक दूसरे जातक से अगर दब जाता है या दूसरे जातक से बात में उलझे ना तो यह संबंध चलता है एवं मतभेदों से बाहर निकलकर कर्क और कुंभ राशि का संबंध चलता है।
तो देखा जाए तो यह संबंध भी उत्तम एक तरह से है। अब कर्क और मकर राशि की अगर बात करें तो दोनों एक दूसरे के विपरीत हैं, दोनों एक सिक्के के दो पहलू की तरह होते हैं। बेहतर संबंध इनका जीवन में नहीं बनता, एक दूसरे के समान चीज़ों की मांग एक दूसरे से करते हैं तथा करियर की दिशा में शर्मीले एवं संवेदनशील होने के कारण कर्क और मकर राशि के जो जातक हैं, इनके बीच खटक चलती है एवं इनका संबंध जीवन पर्यंत नहीं चलता। कर्क और धनु राशि की अगर बात की जाए तो कर्क और धनु राशि में कर्क के जातक हैं, उनका जल तत्व होता है एवं धनु अग्नि तत्व होने के कारण प्रकृति एक दूसरे में बहुत अंतर करता है। दोनों तत्व काफ़ी अंतर करते हैं। रिश्ते में इनके क्या होती है? सुरक्षात्मक रूप से ये काफ़ी अंतर्मुखी होते हैं कर्क राशि के जातक एवं असहज महसूस करते हैं। दोनों उदार होते हैं। इनका संबंध केवल मज़बूत दृढ़ संकल्प के ज़रिए ही बन सकता है। कर्क और धनु राशि के जातक यदि आप संबंध में बंधने जा रहे हैं तो अगर आप संकल्प लें, तभी आपका संबंध जीवन पर्यंत बनेगा। कर्क और वृश्चिक राशि की अगर बात की जाए तो दोनों अच्छे दोस्त होते हैं, इनका संयोजन महान जोड़ी बनाता है, इनके रिश्ते में गहराई होती है तथा वफादार होते हैं। वृश्चिक राशि के जातक काफ़ी अच्छे होते हैं एवं इनका जो स्वभाव एवं दृष्टिकोण होता है सुरक्षित होता है। ये आदर्श विवाहित जोड़ी के रूप में दोनों जानी जाती हैं एवं कर्क और वृश्चिक राशि का संबंध जीवन पर्यंत चलता है। वृश्चिक राशि की जो चतुराई है, कर्क राशि वालों का दिल जीतते हैं तथा इन दोनों की जोड़ी अद्भुत है एवं इनका अद्भुत संयोजन जीवन पर्यंत चलता है। कर्क राशि और तुला राशि की अगर बात की जाए तो पानी और वायु का संयोजन काफ़ी कठिन है। ये संबंध बेहद मुश्किल बनते हैं। दोनों एक दूसरे में बिल्कुल अलग अलग संबंध होता है। तुला राशि के जातक को पार्टी में घूमना एवं घूमना फिरना ज़्यादा अच्छा लगता है, जबकि घर वाले कर्क राशि के जातक रूढ़िवादी विचारधारा एवं शांत चित्त के होते हैं। स्वाभाविक इनका घर पर रहना इनको अच्छा लगता है। तो विचारशाला अगर बात अगर करें कर्क और तुला राशि के प्रेम संबंध में बंधने की तो जातकों की वफादारी होती है। इन जातकों का संबंध चलता है, लेकिन कुछ समय के अंतराल इनका संबंध में अनबन आने लगती है एवं इनके रिश्तों में दरार भी आती है। अब कर्क राशि और कन्या राशि की बात करें तो इस जोड़े में प्रेम पूर्ण आरामदायक संबंध होता है। कभी कभी संचार दोनों बीच में होता है एवं भावुकता दोनों जातक काफ़ी शर्मीले, भावुक और रहस्यात्मक होते हैं। कर्क राशि के जातक बहुमुखी प्रतिभा के धनी होते हैं एवं मस्तीखोर होते हैं। वैसे कर्क राशि के जातक के साथ साथ कन्या राशि के जातकों का भी गुण उसी तरह का होता है। दोनों में संतुलित रवैया होने के कारण कर्क और कन्या राशि का जो जोड़ी है वो जीवन पर्यंत चलती है, काफ़ी अच्छी जोड़ी इनकी होती है। कर्क और सिंह राशि की अगर बात की जाए तो इन दोनों को रिश्ते में संतुलित होता है, दोनों का रिश्ता सफल कहा जाता है, क्योंकि दोनों में सकारात्मक गुण होते हैं। जातक एक दूसरे को गर्व माना, गर्व कराने के लिए खुश करने की प्रतीत करते हैं तथा बहुमुखी एवं खुले दिल के होने के कारण सिंह राशि वाले जो जातक हैं एवं कर्क राशि वाले जातकों का रिश्ता बनता है, एक दूसरे के केयरिंग होते हैं, दूसरे के इज़्ज़त करते हैं तथा दूसरे की सम्मान एवं प्रतिष्ठा की इज़्ज़त करते हैं, इसलिए इनका जो संबंध होता है जीवन पर्यंत चलता है। उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगी। पार्ट वन वीडियो में हमने कई अन्य राशियों का बताया है। अगर आपकी राशि इसमें से नहीं मिली तो आप पार्ट वन वीडियो जाके देख सकते हैं, इसी चैनल पे आपको मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में हम आपकी उसकी लिंक भी दे देंगे। उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगी। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। ओम नमः शिवाय।